मुझे दुख भी हुआ सभापति मौद है और मुझे आश्चरय भी हुआ हमारी कोशिश रहती है कि इस संसथ में कभी भी व्यक्तिगत आश्शिक हम एक दूसरे के साथ सहमत नहुँ हम एक एक दूसरे के नीतियों पर हमारी नियत पर कटाक्ष जरूर करें पर व्यक्तिगत आरोप कभी नहीं होना जाए और जो आरोप इस हाउस में किया गया कल सभापती मौद है मुझे आश्चर्य भी हुआ और दुख भी हुआ जब राहूल गांदी जी ने सदन में कहा कि प्रधान मंत्री के लिए मनिपूर हिंदुस्तान का भाग ने मैं बताना चाहता हूँ आपको सभापती मौद है कि जिस प्रधान मंत्री ने उत्तर पूर्वी राज्य को विश्व के साथ जोड़ा है जिस प्रधान मंत्री का उत्तर पूरवी शेत्र के साथ दिल का रिश्टा है, जिस प्रधान मंत्री ने भारत के दुश्मनों को उत्तर पूरवी राज्य से खदेड़ खदेड़ कर बाहर कर दिया हो, जेस प्रधान मंत्री के रोम रोम में भारत माता बस्ती हो जेस प्रधान मंत्री ने भारत कश्मीर को भारत के अभिन अंग बनाने के लिए अनुचे तीन सो सतर अरद किया हो शामा प्रसाद मुखर जी के सपने को एक विधान एक प्रधान और एक निशान को साबित किया हो मैं बताना चाहता हूँ उपक्ष को सभापती महुदे कि भारत को अलग-अलग टुकडों में देखने की विचारधारा आपकी है हमारी में हमारी सभापती महुदे आपने ही चेंज कराया मुझे कान खोल के सुन लो सत्य सुन लो आपने ही चेंज कराया अब मेरा मूमत खुलवाना सभापती महुदे जिस अविश्वास प्रस्ताव को ये लेके आ है इसका सत्य जदेश की जनता के समख्षोनी चाहिए जिस तरह से एक एक वर्ग का विश्वास तोड़ा गया है और जिस तरीके से प्रधान मंत्री जी ने एक एक वर्ग का अविश्वास को विश्वास में परिवर्तित किया है वो सत्य आज इस सदन के द्वारा देश की जनता के समख्ष जानी चाहिए किसान सवापती मौदे इस देश की रीड की हद दी साथ प्रतिशत आबादी हमारी कृशी प्रधान राष्ट है लेकिन अगर किसान का पीट तोड़ने वाला कोई काल खंड रहा तो दोहजार चौदर के पहले रहा आज हमारा किसान को समर्थर मोल परियाप मातरा में मिल रहा है उसकी खरीदगी परियाप मातरा में हो रही है आज हमारे किसान कितने उत्तेजित हो रहे है सभापती मौदे खुजली बहुत आती है खुझभी बहुत आती है खुझभी बहुत आती है आज हमारे किसान को सभापती मौ mechanics धान की खरीदी में 90 प्रतिशद वृद्धी हुई है गेयू की खरीदी में 75 प्रतिशद वृद्धी हुई है नरेजिन जी यहां बेठे हुए है हमारे समर्थन मूल की हम बात करें 2014-15 में धान की MSP 1360 थी आज धान की MSP 2183 है 60 प्रतिशत की वृत्वी हुई है कल कपास की बात की गई कपास की MSP हम बात करें कपास की MSP 3350 रुपए होती थी आज वही कपास की MSP बढ़कर 6620 हो चुकी है 80 प्रतिशत की वृत्वी हो गई सोया भी इनकी MSP 2560 रुपए होती थी आज 4600 रुपए हो चुकी है 80 प्रतिशत की वृत्वी हुई तो जहां हमारे देश का किसान हमारे देश का अंड़दाता सम्रिद हो चुका है उसी के साथ साथ किसान के लिए जो सीमान्त हमारा क्रिशक है 80 प्रतिशत हमारा क्रिशक आज भी सीमान्त क्रिशक है उसके लिए एक सुरक्षा कवच के रुपए किसान सम्मान निदी के जरिये छे हजार रुपईया प्रतिवर्ष साड़े ग्यार किसानों के खातों में दो लाख चालीस हजार करोड रुपए प्रधान मंत्री ने पहुँचाने का कारियत लिए यही अंतर है तुष्टी करण और संतुष्टी करण के बीच में असवापती मौद है और इसी बे मैं बहुत बताना चाहता हूँ मध्य प्रदेश में भारत्य जंता पार्टी की शिवराज सिंग्जी की सरकार ने इस छे हजार रुपई में छे हजार रुपई अतिरिक्द मिलाकर बारह हजार रुपईया प्रतिसाल असी लाग किसानों के खाते में डालने का कार्यक किया हमारे देश के पूर प्रदान मंत्री अटल बिहारी वाचवईजी का एक सपना था उनका एक सपना था कि इंटर लिंकिंग ऑफ रिवर्स होना चाहिए और आज उनके सपने को अगर साकार किया है तो प्रदान मंत्री डरिंद मोदी जी ने केन बेतवा इंटर लिंकिंग ऑफ रिवर्स के आधार पर किया 42 हजार करोड उपे की होज़ा उत्तर प्रदेश और मध्यप्रदेश के 13 जुलों को मला कि 60 लाक लोग प्रभावित होंगे ये वो बुंदेल खंड शेत्र है जिसने अपने इतिहास में सूखी माटी के अलावा कुछ नसीब नहीं किया था अध्यक्ष मौद सभाब अती मौद है आज वहाँ 11 लाक हेक्टर की सीचाई होगी 105 मेगवाट की उर्जा का सर्जन होगा और उसी के साथ इस परिवर्तन के स्केल पे भी मैं बात करना चाहता हूँ ये परिवर्तन का स्केल आजादी से 2003 तक 56 साल कॉंग्रेस की सरकार रही 56 साल 7.5 लाक हेक्टर की सीचाई होई थी और 20 वर्ष में 2003 से 2023 तक 20 वर्ष में 25 लाक हेक्टर की जमीन की सीचाई हुई है चैकुणा और जहां और जहां अब फिर उत्तेजित होगे और जहां 56 वर्ष में 7.5 लाक हेक्टर की सीचाई की योजणा दी वहां